Without any wasting of our time let's start this video. तो जैसे कि आपने थंबनेल में देख लिया है कि जितना भी ये आपको मैं समझाने वाला हूँ वो टोटली का टोटली हिंदी मीडियम में होगा। इंग्लिश वर्ड्स भी यूज़ किए गए हैं क्योंकि हमारा ये इंग्लिश ऑनर्स ही है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं, there are four honours paper in third year. कहने का मतलब है कि चार ऑनर्स पेपर थर्ड ईयर में होता है और एक जीएस पेपर होता है। टोटल मिला के थर्ड ईयर का 500 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है। Each paper contain 100 marks. पाँच पेपर होंगे, चार ऑनर्स और एक जीके जीएस का। सब पेपर सौ सौ नंबर का होगा और मिनिमम पासिंग मार्क्स जो होगा वो 45 होगा ईच ऑनर्स पेपर में। पेपर फाइव, सिक्स, सेवन, एट ये आपका ऑनर्स होगा और जो एक पेपर हंड्रेड मार्क्स का वो आपका जीएस का होगा। सो, अब हम स्टार्ट करते हैं, ब्रीफ डिस्कस करते हैं अपने सिलेबस के बारे में, जैसे कि आपका ऑनर्स फिफ्थ, सिक्स्थ, सेवेंथ और एट्थ के बारे में। ध्यान से समझिएगा और स्किप एकदम नहीं करिएगा। अगर आप स्किप करते हैं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। पेपर फाइव जिसमें दो ग्रुप हैं, ग्रुप ए और group group A literary criticism, group B practical criticism. Literary criticism का मतलब होता है साहित्यिक आलोचना और प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म का मतलब व्यवहारिक आलोचना। दोनों में डिफरेंस ये है कि उसमें लिटरेरी क्रिटिसिज्म में हम लोग कैरेक्टराइजेशन, डायलॉग, अपना पॉइंट ऑफ व्यू और थीम रखते हैं। प्रैक्टिकल क्रिटिसिज्म में या एक पोएम होता है या पैसेज ऑफ प्रोज या एक्सट्रैक्ट ये दिया जाता है ऑन स्पॉट और उसको देखकर हम लोग को उसको सॉल्व करना होता है। तो लिटरेरी क्रिटिसिज्म में सात चैप्टर हैं। सात चैप्टर में से कोई भी हमें आठ क्वेश्चन आएगा और उसमें से सिर्फ चार अटेंड करना है। और practi-, practical criticism based on poem, passage of prose और एक्सट्रैक्ट। पेपर सिक्स जिसमें हमारे सात चैप्टर हैं, तो sailing to Byzantium, among school children, the second coming, इसके ऑथर हैं वाई बी येट्स। हॉलो मैन, उसके बाद से love song of J Alfred Prufrock, Zero Notions, इसके author T S Eliot, Pygmalion, Pygmalion, जिसके author G B Shaw, the fox D H Lawrence, the old man and the sea Hemingway, things fall apart Chinua Achebe, to the lighthouse Virginia Woolf. तो ये टोटल सात चैप्टर दिए हुए हैं, इसमें से आठ एक्सप्लेनेशन हमारे आएंगे जो चार चार नंबर के रहेंगे।
और चार अल्टरनेटिव सब में से आएंगे जो सत्रह सत्रह नंबर के होंगे। तो ये पेपर सिक्स है। पेपर सेवन जिसमें कि तीन ग्रुप बनाया हुआ है, ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी। तो ग्रुप ए जो है वो इंडियन पोइट्री है और ग्रुप बी जो है वो द लिटरेचर हेरिटेज है, जैसे कि जो आफ्टर इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया जो हमारे महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू थे, इन्होंने अपने अंग्रेजी साहित्य लिखे थे, उसके बारे में बताया हुआ है। फिर तीसरा ग्रुप सी जो है वो इंडियन फिक्शन है। इंडियन फिक्शन का मतलब पहले समझ लीजिए भारतीय कथा साहित्य। तो जो आपका ग्रुप ए है इसमें आपको टोटल समझ के चलिए कि ग्यारह चैप्टर है, ठीक है। और पोइट्री है जिसको एच एल वी डेरोजियो ने लिखा है। फिर हेवन ऑफ फ्रीडम है आर एन टैगोर के बाद Rabindranath Tagore, the tiger and the deer S Aurobindo, our Casuarina tree जिसके टी दत्त है, the Saul's prayer S Naidu, night of the scorpion N Ezekiel, फिर the old play house K Das, the Striders A K Ramanujan, K N Daruwalla, फिर Indian women S K Kumar, down at Puri आपके जे महापात्रा। फिर ग्रुप बी में बात करते हैं तो ग्रुप बी में आ जाते हैं हमारे स्वामी विवेकानंद है, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, आर के नारायण, राजा राव और के आभाष। इन लोगों का अपना जैसे द सीक्रेट ऑफ बुक हो गया, एन एस्ट्रोलॉजर डे है, ट्रूथ एंड अहिंसा महात्मा गांधी का है, फिर the variety and the unity of India Jawaharlal Nehru का। फिर ग्रुप सी में हम लोग बात करेंगे तो इंडियन फिक्शन मतलब भारतीय कथा साहित्य जैसे अनटचेबल्स एम आर आनंद का है, Nidar in Asif K Markandeya, the god of small things A Roy, ठीक है। तो ये हमारा पेपर सेवन का है। इसमें क्या है ना आपका, जैसे ग्रुप ए जो है, ग्रुप ए मतलब कि इंडियन पोइट्री इन इंग्लिश जो है, इससे आपको दो क्वेश्चंस आएंगे दस दस नंबर के, बाकी चार क्रिटिकल क्वेश्चंस आएंगे बी और सी और ए से, ठीक है, बीस बीस नंबर का। पेपर एट, इसमें हमें चार ऑप्शन मिलेंगे, पेपर वन, टू, थ्री और फोर, कोई भी एक ही ऑप्शन हमें करना है। तो जो पेपर वन, टू और थ्री है वो पचास पचास मार्क्स के सिर्फ दो ही क्वेश्चंस होंगे। बट जो पेपर फोर है, पेपर फोर ये ट्रांसलेशन है, इसमें से आपका जो इसका क्वेश्चन पैटर्न होगा वो बीस नंबर का तीन क्वेश्चन होगा जो आपको दिया हुआ है यहाँ पर। आप मान के चलिए कि इसमें ट्रांसलेशन है तो ट्रांसलेशन आप लोग का दिया रहता है कि कोई भी एक पैसेज दिया रहेगा उसको आपको बदलना है, जैसे definitions of translation, major features of translation, types of translation, ये टोटली ट्रांसलेशन पे ही है। फिर उसके बाद से इंग्लिश टू हिंदी, कोई एक आपको पैसेज दिया रहेगा जिसको आपको इंग्लिश से हिंदी में बदलना है, वो एक क्वेश्चन बीस मार्क्स का होगा। फिर जो उसमें सी ग्रुप है, उसका एक क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है जिसको आपको हिंदी से इंग्लिश में बदलना है। तो अगर आप ऑप्शन थर्ड अटेम्प्ट करते हैं तो आपके पास वही रहेगा। बाकी ऑप्शन वन जो है वो अमेरिकन लिटरेचर है, अमेरिकन लिटरेचर के बारे में दिया हुआ है टोटल चीज़। जैसे वाइट वेट वाइट मैन है, उनके कुछ पोएम्स दिए हुए हैं। फिर रॉबर्ट फ्रॉस्ट है, उनके पोएम दिए हुए हैं। एमिली डिक्सन्स है, उनके पोएम दिए हुए हैं। फिर ऑप्शन टू पे आप जाते हैं तो आपको ऐसे मिलेगा पचास पचास का, आपको उसमें से कोई भी दो ऐसे करना। ऑप्शन थ्री अगर आप चूज़ करते हैं तो जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन है, एडवर्टाइजमेंट एंड प्रोपोगंडा है। I hope so कि आपको पूरा का पूरा पेपर पैटर्न समझ में आ गया हो। बाकी आप इस चैनल से बनिए, इस चैनल पे आपको सारे ऑनर्स पेपर, वो बी कॉम का हो, साइंस का हो, चाहे आपका बी ए का हो, सारे के सारे पेपर्स अपलोड होंगे विद डिटेल्ड सॉल्यूशन में, सब चैप्टर्स अपलोड होंगे। Please like, share and subscribe this channels for new videos and upcoming videos related to Patliputra University and Magadh University.